Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। दस हज़ार pension धारकों को ज़बरदस्त झटका सरकार की तरफ से लगने जा रहा है और इस ज़िले के दस हज़ार pension लाभार्थियों की जनवरी, फरवरी और मार्च का मिलने वाला तीन हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये pension की जो राशि है वह रोक दी गई है। दस हज़ार pension लाभार्थियों को यह pension की राशि नहीं दी जाएगी और यह pension की जो राशि रोकी गई है, क्यों रोकी गई है और उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में यह pension की राशि रोकी गई है और कहीं आपका तो इसमें नाम नहीं है, आपका तो ज़िला नहीं है। अगर आप सब कुछ जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए बताते हैं कि दस हज़ार pension लाभार्थियों की कहाँ पर pension रोकी गई है, किस ज़िले में pension रोकी गई है। उत्तर प्रदेश के पेंशनरों के लिए महत्वपूर्ण खबर है। जिले के एक लाख पाँच सौ सैंतालीस पेंशनरों के खाते में जल्द ही pension की राशि भेजी जाएगी। इसके लिए समाज कल्याण विभाग ने खाता तैयार कर लिया है। वहीं दस हज़ार लाभार्थियों का आधार नंबर पोर्टल पर अपडेट ना होने के चलते pension की राशि जो है वह रोक दी गई है और उनकी pension अटक सकती है। देखिए, जो दस हज़ार pension लाभार्थी हैं उनका जो आधार नंबर है वह पोर्टल पर अपडेट नहीं होने की वजह से रोक दी गई है और कहाँ पर रोकी गई है वह भी बताएंगे। जानकारी के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में समाज कल्याण योजना के तहत pension के लिए बत्तीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस नए आवेदन आए थे, जिसका पंजीकरण हो गया है। वहीं अड़सठ हज़ार लाभार्थी पहले से ही पोर्टल पर पंजीकृत है। हर पेंशनर के खाते में एक हज़ार एक हज़ार रुपये महीना भेजा जाना है, जिसकी प्रक्रिया शुरू हो गई है और जल्द ही pension की राशि इनके खाते में जारी कर दी जाएगी। इसके अलावा दस हज़ार pension धारक ऐसे हैं जिसके आधार कार्ड के नंबर विभागीय पोर्टल पर पंजीकृत नहीं है। विभाग ने आधार कार्ड अनिवार्य कर दिया है। ऐसे में इन सब की जो pension है वह रुक सकती है या अटक सकती है, क्योंकि आधार लिंक होने की जो आखिरी तारीख थी वह इकतीस मार्च तक रखी गई थी। अगर अब डेट आगे बढ़ती है तो इन पेंशनरों को लाभ मिलेगा, लेकिन पोर्टल पर आधार कार्ड नंबर अपडेट होने के बाद ही इन लोगों को pension मिल सकेगी। देखिए, जो आधार कार्ड का जो नंबर अपडेट करने की जो तारीख थी वह इकतीस मार्च थी और अभी इसे आगे नहीं बढ़ाया गया है। और जिन लोगों का आधार नंबर पोर्टल पर अपडेट होगा उन्हें ही pension मिलेगी। अगर यह दस हज़ार pension लाभार्थी भी अपना आधार नंबर पोर्टल पर अपडेट करते हैं तो इन्हें pension दिया जाएगा। दोस्तों, और यह जो दस हज़ार pension लाभार्थियों की pension रोकी गई है वह आपके उत्तर प्रदेश का वाराणसी ज़िला है, वहाँ पर इन दस हज़ार pension लाभार्थियों की pension रोकी गई है। तो अगर आप उत्तर प्रदेश के वाराणसी ज़िले के रहने वाले हैं तो आप फटाफट से अपना आधार कार्ड जो नंबर है वह पोर्टल पर अपडेट करा दीजिए, अपना जो pension का kyc है वह करा दीजिए, तभी जा कर के आपको pension दिया जाएगा। नहीं तो आपका जो जनवरी फरवरी का मिलने वाला तीन हज़ार रुपये है, जनवरी फरवरी और मार्च का, वह आपके खाते में नहीं दिया जाएगा, आपकी pension रोक दी जाएगी। तो यही थी pension को लेकर के अब तक की सबसे बड़ी अपडेट। फटाफट से आप इस काम को कर लीजिए अगर आपको pension लेना है। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो एक लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।